भारत देश किसानों का देश है, इसके अंतरगत जहर्खन राजिया में अधितर लोग खेती पर ही निर्भर करते हैं, मडवा और धान यहां का मुख्या फसल है, जून महिने में इसे खेत में डाला जाता है, नॉबिम्बर दिसेंबर में काटा जाता है, प्राजिन काल से हमा कूटा हुआ चावन स्वादिश्ट होता है, लेकिन आज ढेकी को लोग छोड़ दे रहे हैं, अधोनिक मसीन का इस्तेमाल कर रहे हैं, मडवा एक आउसेदी भी है, सुकर मरीज एवाम हेमोगलोबिन की कमी के लिए प्राती दिन इसको खाने से फैदे मंद है, मडवा को लो यह आउजार भी नुक्त हो रहा है, इसका हमको भूबूत ही दुख है, दास साल पहले घर-घर में धिकी था, जता भी था, आज कल का समय में तो उस जबाना का चला गया, नया-नया, बहुचाब, और उस अब को मिहनात ने करने खोचते हैं, हम तो पहले कही जैसे अभी भी आज कल का समय में मरवा रूटी कोई नहीं पसंद करेगा, नहीं खाते हैं, पहले जब बाना में हम लोग तो खाते थे, इसलिए वही पकाई और पकाई और अधी पका के खार हैं अभी, मुर्क बेश लगता है, हलका मिठा लगा देते हैं, तो और अच्छा लगता है, तो अच्छा लगता है, पाई रहांत, सरीर के लिए फाइदा होता है, लेकिन सब कोई करने नहीं खोजता है, सब छोड़ दिया, तो खाने के लिए, सब मासी नर्दो काम से लाके खाता है, अब कबाल वक्चा सब उढ़िया बन गया आज से करीब 10-12 साल पाले, हमारे आदिवासी लोगों का प्रतिये घर में ढीकी कुटा हुआ चावल, जाता से पीसा हुआ मडवा रोटी खाते थे, जिसमें ज्यादा आईरन मिलता है, और पर्सवतिक पीड़ा के समय उनको ज्यादा तकलिप नहीं होता था, असानी से घर में ही बच्चे को जाते थे, और आज सभी महलाएं पर्सवतिक के लिए होस्पीटल में जाते हैं, और उहां खून पानी चड़ाना पड़ता है, कमजोरी लगता है, और हर तरह का दरत पीड़ा को महसूस कर रहे हैं, मैं गोरेती कुजूर बोकारो जीला जारखंड से और हैं, और मैं जाते हैं, ओbbe क्यों और हैं, और हैं हैं, और लगता हैं, और लिए हैं, और खाते हैं, ख cá